हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप लोगों का आज की इस वीडियो में। तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा, एयरफोर्स के थ्रू अग्निवीर की वैकेंसीज निकल चुकी है और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि इसके एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स को किस तरीके से अपलोड करेंगे। अगर आप लोग इसका फॉर्म फिल करना चाहते हैं और अभी आपने स्टार्ट नहीं किया है फॉर्म फिल करना, आप लोगों को प्रोसेस नहीं पता है कैसे फॉर्म को फिल करना है घर बैठे आसानी से, तो हमने इस पर अलग से वीडियो बना रखी है जिसकी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहां पर जाकर उस वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिए, आप लोग कंप्लीट प्रोसेस पता चल जाएगी किस तरीके से आप अपना फॉर्म बिना मिस्टेक के फिल कर सकते हैं। तो उस वीडियो को जरूर देखना। फिलहाल इस वीडियो पर आते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कंप्लीट प्रोसेस कैसे आप अपने फॉर्म के अंदर अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर पाएंगे। तो फटाफट चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और आप लोगों को वहां चलकर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देते हैं। अब दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं यहाँ पर एजुकेशन डिटेल्स के ऑप्शन पर हूँ और मुझे यहाँ पर अपलोड करनी है अपनी टेंथ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की मार्कशीट। तो इस जगह पर हम अपलोड करेंगे अपने डॉक्यूमेंट्स को। अब दोस्तों यहाँ पर Document Upload करने से पहले आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी जो मार्कशीट है उसका साइज 50 केबी से लेकर 150 केबी के बीच में होना चाहिए, मतलब ना ही इससे कम हो और ना ही इससे ज्यादा हो, तो ही आपकी मार्कशीट इस फॉर्म के अंदर अपलोड होगी। तो अब किस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट्स का साइज 50 केबी से लेकर 150 केबी के बीच में करेंगे उसकी प्रोसेस मैं आप लोगों को बता देता हूं। अब आप लोग देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर एक डेमो मार्कशीट है, तो इसी मार्कशीट को मैं अपने फॉर्म में टेंथ वाले कॉलम और ट्वेल्थ वाले कॉलम में अपलोड करूंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका साइज दिखा देता हूं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इसका साइज है 232 केबी, तो इसका साइज तो बहुत ज्यादा है। हमें जो एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर मार्कशीट अपलोड करनी है उसका साइज 50 से लेके 150 केबी के बीच में होना चाहिए। तो किस तरीके से हम इसका साइज कम कर सकते हैं उसकी प्रोसेस मैं बताता हूँ। अब अगर आप अपनी मार्कशीट के साइज को कम करना चाहते हैं तो आप लोगों को कुछ सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी, जैसे कि पहला सॉफ्टवेयर है रियोट। आप लोगों को इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने की मैं प्रोसेस बताता हूँ कैसे आप लोग इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर पाएंगे। रायोट को डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर एक लिंक मिलेगी, उस लिंक से आप लोगों को इस पेज पर आ जाना है। इस पेज पर आप लोगों को पहला ऑप्शन मिल जाएगा रायोट का। यहाँ से आप लोग 32 बिट या 64 बिट में अपने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, डाउनलोड करने के बाद उसे इंस्टॉल ध्यान से कर लेना, वरना वो काम ही नहीं करेगा। रायोट को डाउनलोड करने के बाद उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद जिस मार्कशीट का आपको साइज कम करना है उसको उठाकर इस पर रख देना है। यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी मार्कशीट यहाँ पर ओपन हो चुकी है। इस जगह पर आपकी मार्कशीट का ओरिजिनल साइज दिखाई देगा और यहाँ पर ऑप्टिमाइज साइज दिखाई देगा, जो कि सॉफ्टवेयर ने आपकी मार्कशीट का साइज कर दिया है। अब हमें इसे कम करना है तो आप लोग नीचे यहाँ पर देख सकते हैं क्वालिटी का ऑप्शन दिया हुआ है, जिसके सामने एक स्लाइड बार है, इसको लेफ्ट साइड में सरकाना है तो आप लोग देख पाएंगे यहाँ पर क्वालिटी कम होती जाएगी, मतलब साइज कम होता जाएगा। अब यहाँ पर एक और ऑप्शन है जिससे आपकी मार्कशीट का साइज डायरेक्ट कम हो जाएगा जितना आप चाहते हैं। वह ऑप्शन क्या है, आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा नीचे लिखा हुआ है कंप्रेस टू साइज, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर डाल देना है 150, क्योंकि हमें हमारी मार्कशीट का साइज 150 करना है। तो यहाँ पर 150 डालने के बाद ओके पर क्लिक करेंगे। अब आप लोग देखेंगे यहाँ पर आपकी मार्कशीट का साइज ऑटोमेटिक 150 से कम हो जाएगा। हो गया 144। अब यहाँ पर सेव पर क्लिक करें। इसमें आप लोगों को अपनी मार्कशीट का कुछ नया नाम डाल देना है ताकि पुरानी मार्कशीट और नई मार्कशीट अलग अलग रहे। मैंने यहाँ पर न्यू मार्कशीट डाल दिया है, सेव पर क्लिक कर देते हैं। अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक और मार्कशीट आ गई है जिसका नाम लिखा हुआ है न्यू मार्कशीट। तो इस मार्कशीट को हम अपने फॉर्म के अंदर अपलोड करेंगे।
और देखेंगे क्या एक बार में हमारी मार्कशीट अपलोड हो पाती है। तो मैंने अपना एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर ओपन कर लिया है। सबसे पहले टेंथ की मार्कशीट अपलोड करके देखते हैं। चूज फाइल पर क्लिक करके अपनी मार्कशीट को सिलेक्ट करते हैं। ये रही हमारी मार्कशीट, इसको सिलेक्ट करके ओपन पर क्लिक कर देना है। हमारी मार्कशीट यहाँ पर सिलेक्ट हो चुकी है और ओपन हो चुकी है। अब इसे सेव करेंगे। ओके, तो हमारी मार्कशीट एक बार में यहाँ पर सेव हो चुकी है, कोई भी एरर नहीं आया। तो आप लोग भी अपनी मार्कशीट को इसी तरीके से अपलोड कर सकते हैं अपने फॉर्म के अंदर आसानी से। अब हम ट्वेल्थ की मार्कशीट भी यहाँ पर अपलोड करके देख लेते हैं। नीचे ट्वेल्थ वाले ऑप्शन के सामने जो चूज वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करते हैं, अपनी मार्कशीट को सिलेक्ट करते हैं और ओपन करते हैं। तो यहाँ पर भी हमारी मार्कशीट शो हो रही है, सेव पर क्लिक करेंगे। ओके, तो यहाँ पर भी कोई भी दिक्कत नहीं आई, हमारी मार्कशीट यहाँ पर भी आसानी से अपलोड हो गई। तो इस तरीके से आप अपने टेंथ और ट्वेल्थ के डॉक्यूमेंट को आसानी से फॉर्म के अंदर अपलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पर फोटो एंड सिग्नेचर के ऑप्शन पर आ चुके हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमें अपनी फोटो, उसके बाद सिग्नेचर और आगे थंब इंप्रेशन को अपलोड करना है। अब यहाँ पर इन सभी चीजों को अपलोड करने से पहले इस पेज पर क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी हुई है डॉक्यूमेंट अपलोड करने से रिलेटेड, उसको पहले देख लेते हैं। अब इसमें सबसे पहला पॉइंट दिया हुआ है कि आपकी जो फोटोग्राफ है उसका फॉर्मेट जेपीजी या जेपीईजी होना चाहिए। उसके बाद अगले पॉइंट में दिया हुआ है कि आपकी जो इमेज है, मतलब तीनों इमेजेस फोटो, साइन और थंब इंप्रेशन की, उसका जो साइज है वह टेन से लेके फिफ्टी केबी के बीच में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर तीसरे पॉइंट में एक चीज और दी हुई है कि आपको इनका एक स्पेसिफिक नाम रखना है, मतलब फोटो का नाम यही होना चाहिए जो इसमें दिया हुआ है, सिग्नेचर का नाम ये होना चाहिए और थंब इंप्रेशन का नाम ये होना चाहिए। मतलब जो आपकी फोटो रहेगी उस पर नाम भी सेम रखना है जो यहाँ पर दे रखा है। अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ मेरे पास क्या क्या डॉक्यूमेंट है और उनका साइज क्या है। आप लोग देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर एक फोटो है, एक सिग्नेचर है और नीचे थंब इंप्रेशन है। तो इसी तरीके से आप लोगों को भी अपनी फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन को अपने कंप्यूटर के अंदर सेव करके रखना है। अब मैं आप लोगों को पहले फोटो दिखा देता हूँ कि फोटो किस तरीके की होनी चाहिए फॉर्म में अपलोड करने के लिए। आप लोग देख सकते हैं मेरी यहाँ पर फोटो है और मेरे सामने यहाँ पर स्लेट है जिसमें मेरा नाम और डेट ऑफ फोटो लिखी हुई है। बट इसमें एक गड़बड़ है, यहाँ पर जो स्लेट है वह ऊपर से रख दी गई है, हाथ में पकड़ी हुई नहीं है। बट आप लोगों को जो फोटो खिंचवानी है उसमें स्लेट आप लोगों के हाथ में होनी चाहिए इस तरीके से, और जो स्लेट पर आप नाम और डेट ऑफ फोटो लिखे वह चौक से लिखे, ना कि कंप्यूटर से आप लोग टाइप करवा दें, ऐसा नहीं करना है। आप लोग स्लेट से अपना नाम और डेट ऑफ फोटो लिखना है ध्यान से। अब हम इसका साइज देख लेते हैं, हमारी फोटो का साइज कितना है। प्रॉपर्टीज में जाते हैं हम लोग, आप देख सकते हैं हमारी फोटो का साइज वन वन सेवन के बी है, जो कि बहुत ज्यादा है। हमारी फोटो का साइज फिफ्टी के बी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब इसे रायोट के अंदर ले जाकर कंप्रेस करेंगे, मतलब साइज को कम करेंगे। तो रायोट को ओपन कर लेते हैं। हमारी मार्कशीट ऑलरेडी इसके अंदर खुली हुई है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपनी फोटो को उठाकर इस पर रख देंगे। तो इसको कंप्रेस करना है, फिफ्टी के बी के आसपास लेकर आना है। हम यहाँ पर कंप्रेस टू साइज पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिफ्टी डाल देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर फिफ्टी के बी से कम हो गया है साइज, तो अब बिल्कुल परफेक्ट साइज है हमारी फोटो का। सेव कर लेते हैं इसको, सेव पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक नया नाम डाल देंगे। मैंने यहाँ पर न्यू फोटो डाल दिया है, सेव पर क्लिक कर देते हैं। अब आप लोग देख सकते हैं न्यू फोटो के नाम से एक फोटो आ गई है। अब हम साइन की साइज को भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो प्रॉपर्टीज में जाते हैं, आप देख सकते हैं हमारे सिग्नेचर का साइज 41 केबी है, जो कि बिल्कुल परफेक्ट है। इसमें हम कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। एक बार थंब इंप्रेशन के साइज को और चेक कर लेते हैं। हमारे थंब इंप्रेशन का साइज 166 केबी है, इसका साइज भी 50 केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो इसे भी हमें कंप्रेस करना होगा। अब अपने थंब इंप्रेशन को उठाकर इस पर रख देना है। अब इसको कंप्रेस करना है तो कंप्रेस टू साइज पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर 50 डाल देंगे, ओके करते हैं। हमारे थंब इंप्रेशन का साइज भी बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। सेव कर लेते हैं। मैंने न्यू थंब डाल दिया इसका नाम, सेव कर देते हैं इसे। तो हमारे न्यू थंब इंप्रेशन भी सेव हो चुके हैं हमारे फोल्डर के अंदर। अब मुझे यहाँ पर एक काम और करना है। मैंने अपनी फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन का नाम गलत डाल दिया है यहाँ पर, तो उसे हमें रीनेम करना होगा। किस तरीके से हम रीनेम करेंगे वह भी देख लेते हैं। अब सबसे पहले फोटो का नाम रीनेम करने के लिए इस पर राइट क्लिक करना है, शो मोर पर जाते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है रीनेम, इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हमें नाम डालना है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर फोटो का नाम दिया हुआ है, इसको कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद हमें इसका नाम चेंज कर देना है। इसी तरीके से सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन का नाम भी मैं बदल देता हूँ। अब आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पर नाम बदल दिया है। ये हमारी फोटो है, ये सिग्नेचर है, ये थंब इंप्रेशन है। अब मैं इन सभी फोटोज को हमारे फॉर्म के अंदर अपलोड करके देखूंगा कि हमारी फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन एक बार में हमारे फॉर्म के अंदर अपलोड हो पाते हैं। अब हमने फॉर्म अपना दोबारा से ओपन कर लिया है। चूज फाइल पर क्लिक करते हैं फोटो अपलोड करने के लिए। यहाँ पर अपनी फोटो को सिलेक्ट करना है जिसका हमने नाम चेंज किया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर नाम चेंज हो चुका है। तो ओपन करेंगे इसे, कंटिन्यू टू इमेज करेक्शन पर क्लिक कर देना है। जितना आप क्रॉप करना चाहे उतना कर सकते हैं। मुझे ये सही लग रहा है बिल्कुल। उसके बाद नीचे रोटेट वगैरह का ऑप्शन है, तो मुझे रोटेट नहीं करना है। नीचे लिखा है प्रीव्यू इमेज, इस पर क्लिक कर देना है। ये प्रीव्यू है, ये इसका साइज है। सबमिट पर क्लिक करेंगे। ओके, तो हमारी फोटो यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। अब सिग्नेचर को यहाँ पर अपलोड करना है तो चूज फाइल पर क्लिक करते हैं, सिग्नेचर को सिलेक्ट करते हैं, ओपन कर देते हैं। यहाँ लिखा है कंटिन्यू टू इमेज करेक्शन, इस पर क्लिक करेंगे। अब हम चाहे तो अपनी इमेज को क्रॉप कर सकते हैं थोड़ा सा, बट हमें क्रॉप नहीं करना है। नीचे जाएंगे, प्रीव्यू टू इमेज पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर साइज वगैरह लिख कर आ जाएगा, सबमिट कर देंगे। सिग्नेचर हमारे अपलोड हो चुके हैं। आगे हमें थंब इंप्रेशन अपलोड करना है तो चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, जो रीनेम की हुई थंब इंप्रेशन है उसको सिलेक्ट करेंगे, ओपन कर देंगे। यहाँ पर कंटिन्यू टू इमेज करेक्शन पर क्लिक कर देंगे, प्रीव्यू टू इमेज पर क्लिक करना है, यहाँ पर सबमिट कर देना है। ओके, तो हमारे थंब इंप्रेशन भी यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं। तो दोस्तों हमारी फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं, कोई भी एरर नहीं आया। अगर आपके में कोई एरर आता भी है तो आप सेम उसको दोबारा से अपलोड करिए, आपके में वह अपलोड हो जाएगी, कोई एरर नहीं आएगा। ऐसा कभी-कभी होता है, इसमें एरर आ भी जाता है, बट यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया। अब हम नीचे जाएंगे, नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है सेव एंड कंटिन्यू, इस पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट प्रोसेस इंडियन एयरफोर्स के अग्निवीर के फॉर्म के अंदर अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने की। अब अगर आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि आप लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।